मेरे विचारों से आज मुझे ऐसा लगता है भारत ने बड़ी आक्रांताइं धिली हैं हमारी माताओं ने बड़े कश्ट सहन किये तमाम गुलामी के उस समय को हमने भूता और देखा बड़े प्रयास किये चलने के खड़े होने के लेकिन लोगों ने हमारी आवाजों को दबाया तमाम दिनों तक मुगलों का शाशन और उसके बाद फिर अंग्रेजों का राज हमारी अस्मिता और हमारे विचारों को दबाने का प्रयास और उसको देखते हुए जो हमारे विचारों में गुलामी आई देश पतंत्र हुआ लेकिन हमारे विचार गुलाम ही बने रहे बतन की जो हालत बताने लगेंगे तो पत्थर भी आशू बहाने लगेंगे अंधेरे में खो गई है कहां आदमियत जिने ढूणने में जमाने लगेंगे हमें क्या पता था कि चूहे ही एक दिन बिल्ली को आँखें दिखाने लगेंगे बचा लो बतन को भूखों से वरना नेता ही कुरसी को खाने लगेंगे बतन की जो हालत बताने लगेंगे तो पत्थर भी आशू बहाने लगेंगे ये चमन खिलता हुआ मुश्कुराता हुआ महकता हुआ ये भारत कही राजनीति की बली न चड़ जाए कही धर्मा कमजोर न पड़ जाए कही संतों का आवहान फीका न पड़ जाए कही स्वामी विवे का नंद जैसा ओज आज हलका न रह जाए क्योंकि हमने देखा खिलता हुआ ये जमन बेच डाला सौदागरों ने सौदागरों ने वतन बेच डाला खिलता हुआ ये जमन बेच डाला कोई बेचता है तस्वीर तेरी मां कोई बेचता है तस्वीर तेरी कोई बेचता है कश्मीर तेरी पंजाब जैसा पंजाब जैसा रतन बेच डाला खिलता हुआ ये चमन बेच डाला कोई बेचता है इमान तेरा मां कोई बेचता है इमान तेरा कोई बेचता है शम्शान तेरा कोई बेचता है शम्शान तेरा किसी ने किसी का कफन बेच डाला सौदागरों ने बतन बेच डाला फटते हैं बम और गोले हैं छूटे घर के लुटे रे आज घर को ही लूटे इन्सानियत का इन्सानियत का चलन बेच डाला सौदागरों ने बतन बेच डाला खिलता हुआ ये शमन बेच डाला आपने देखा नहीं तो सुना तो होगा पढ़ा तो होगा अखंड भारत कैसे खंड खंड में बढ़ा